नमस्कार दोस्तों, मैं kuldeep saluja इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किसी कॉलोनी में प्लाट का चुनाव करते वक्त किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि आपका प्लाट वास्तुनुकूल हो, जिस पर आप वास्तुनुकूल मकान बना सकें। फॉर एग्जांपल, ये एक कॉलोनी का नक्शा है जिसमें आप देख रहे हैं ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये साउथ है और ये वेस्ट है। अब ये प्लाट तो अच्छे हैं क्योंकि इसमें नॉर्थ इस तरह मतलब ईशान के साथ बढ़ रहा है, तो ये अच्छा साइन होता है कि ईशान कोण का बढ़ना शुभ होता है। तो ये प्लाट, ये प्लाट, ये ईशान कोण बढ़ रहा है, ये शुभ है, ठीक है ना। पर हाँ, एक बात ध्यान रखिए, ये प्लाट शुभ है पर उतना ये प्लाट, पर ये प्लाट शुभ नहीं है क्योंकि त्रिकोणा हो गया, ये इतना तिरछापन आ गया, त्रिकोणा हो गया, ये भी त्रिकोणा ऐसा हो गया, ये शुभ है, ये कम शुभ रहेगा। और ये तो गलत है, ये त्रिकोणा प्लाट हो गया, ये भी त्रिकोणा प्लाट हो गया, यानी ईशान बढ़ रहा है पर ईशान का बढ़ाव इस प्रकार है, ये त्रिकोणे प्लाट हो गया, ये प्लाट ठीक है। इसके बाद आप आइए, ये प्लाट इसलिए अच्छा नहीं कि इसका नॉर्थ और ईस्ट ये पूरा दब गया, ये प्लाट अच्छा नहीं है। ये प्लाट ठीक है, ये प्लाट भी अच्छा नहीं है क्योंकि इसका भी ईशान कोण दबा हुआ है। बाकी ये प्लाट ठीक है, ये प्लाट सब भी ठीक है, ये प्लाट भी सब ठीक है। ये प्लाट जो इसलिए अच्छे नहीं है कि इसमें जो है पश्चिम के साथ मिलकर नैऋत्य कोण बढ़ रहा है, यानी कि साउथ वेस्ट, ये साउथ और साउथ वेस्ट, ये सब प्लाट के साउथ वेस्ट बढ़ रहे हैं। ये प्लाट सब वास्तुनुकूल नहीं है, सब गलत है वास्तु के हिसाब से, बाकी प्लाट सब सही है। ये तो प्लाट लेते वक्त ये ध्यान रखिए, इनमें कैसे मार्ग प्रहार भी नहीं आ रहा है। एक बात हो रही है कि यूँ देखा जाए तो इस कॉलोनी कॉलोनी काफ़ी बड़ी है और तीस पचास के प्लाट हैं, तो ये इसके हिसाब से लग रहा है कि ये सौ एक फीट दूरी पर रेलवे लाइन जा रही है। तो ये जो प्लाट है इतने पास के, तो ये रेलवे लाइन के पास होने के कारण ये दिक्कत आ जाती है कई बार कि ये कि रेलवे की जो आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है, उसके कारण जो वाइब्रेशंस होते हैं उससे इन मकानों की नींव कमज़ोर पड़ जाती है। तो लेते हुए ध्यान रखिए, इस इतने करीब ना लिया जाए तो बेहतर है, मजबूरी हो तो एक अलग बात है, और ना लिया जाए तो बेहतर है। एक दूसरा एक और महत्वपूर्ण बात है कि अब ये तो कॉलोनी मालूम नहीं कैसी, पर यदि ऐसी एक कॉलोनी है जिसमें कंपाउंड वॉल है, कंपाउंड वॉल मतलब यानी कि पूरी कंपाउंड वॉल बना के कोई एक पर्टिकुलर एक रास्ता दे दिया गया, इसमें शो तो नहीं किया पर ये, ये रास्ता शो कर दिया हो और पूरी कंपाउंड वॉल बनी हो, ये ऐसा लग नहीं रहा है ये। पर ऐसी कोई कॉलोनी होती है तो इसका तो ईशान कोण कट गया और अग्नि बढ़ गया, यदि ऐसी ही कॉलोनी हो कभी ये न्यू, और इसका एक तरफ ये आपका साउथ वेस्ट बढ़ गया, तो ऐसी कॉलोनी जो होती है बहुत अच्छी तरह डेवलप नहीं हो पाती है। कई बार इसके कॉलोनाइजर पैसे ले लेते हैं और आपको डिलीवरी नहीं दे पाते, उलझने पड़ जाती है, विवाद पड़ जाते हैं और पैसा खटाई में पड़ जाता है। तो ध्यान रखिए कि यदि ऐसी कॉलोनी जिसकी बनावट इस तरीके से हो, जिसमें अग्नेय कोण पूर्व अग्नेय बढ़ रहा हो, नैऋत्य कोण बढ़ रहा हो उस तरीके से, और एक पूरी वॉल कंपाउंड वॉल बना के एक दो गेट बना दिए जाएं और इंटीग्रेटेड सोसाइटी बनती है, तो इसमें निश्चित मानिए विवाद की स्थिति बननी बननी है। पर ये ओपन है कि सब सड़कें मेन रोड से खुली हुई हैं, इधर से इधर से इधर से, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिए कि वास्तु को दूसरा एक और ध्यान रखिए, जब आपको कोई ऐसा प्लाट मिलता है तो देखिए आपको कॉलोनी में नॉर्म्स क्या हैं, क्योंकि हम यदि पूर्वमुखी होगी तो यदि अपनी इधर का मुख होगा तो हम चाहेंगे कि हमें दरवाज़ा जो है, जैसे ये है तो हमें दरवाज़ा पूर्वमुखी ये, तो ये हमें दरवाज़ा ईशान में यहाँ चाहिए, ये उत्तरमुखी तो हमें दरवाज़ा यहाँ चाहिए, ठीक है ना, दक्षिणमुखी तो हमें दरवाज़ा यहाँ चाहिए, और पश्चिममुखी है तो हमें दरवाज़ा यहाँ चाहिए। तो जो वास्तुनुकूल स्थान है वहाँ पर दरवाज़ा हो। यदि उनके नाम से हो कि नहीं हम तो मिरर इमेज वाले रखेंगे, इसका एक दरवाज़ा यहाँ रहेगा तो दूसरे का दरवाज़ा यहाँ रहेगा, इसको बिल्कुल पास में, फिर इसका दरवाज़ा पास में रहेगा, तो एक प्लाट का वास्तु अच्छा होगा और एक का ख़राब होगा, क्योंकि उसका दरवाज़ा सही वास्तुनुकूल जगह ना होने के कारण वास्तुनुकूल मकान बन ही नहीं सकता। तो वास्तु के अनुकूल मकान बनाने के लिए पहले प्लाट के अच्छे प्लाट का चयन करिए ताकि वहाँ आप सुखी और संपन्न जीवन जी सकें। धन्यवाद।